किГली हम आझ मैं आप अपको बताने वाला हूं की कैसे आप अपने YouTube पर अपने Subscribers को चेक कर सकते हैं, अपने Mobile, phone पर अपने अपनी Subscribers चेक कर सकते हैं और अपने Laptop के अपने लेप्टॉप पर कैसे चेक कर सकते हैं तो देड़ नहीं करते हैं चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको कंप्यूटर में बताने वाला हूँ PC या लापटॉप में सबसे पहले हम यहां पर अपना क्रोम कोलेंगे और यहां पर यूटूब डाट कॉम डालेंगे और यहां पर अपना चैनल लॉग इन कर लेंगे चलिए मैं जल्दी से लॉग इन कर लेता हूँ आप देख सकते हैं यहां पर हमारे चैनल लॉग इन चुका है तो सबसे पहले हम अपने प्रोफाइल आइकन आप यहां देख सकते हैं यहां पर क्लिक करना पड़ेगा देन फिर हमें यूर चैनल के नीचे पेड मेंबर्शिप फिर उसके नीचे यूटूब यूटूब स्टूडियो पर क्लिक करिए अचैसरा यहां पर देखिए आपको बड़ा बढ़ा लिक करा रहा है आपके करन्ट सबस्क्राइबर्स कित्ते और आपके अपने सारे subscribers दिख जाएंगे कि कितने लोगों ने आपको follow किया है आप यहां से filter भी कर सकते हैं कि आपको last 7 days में कितने लोगों ने follow किया और last 20 days, 90 days और एक साल में कितने लोगों ने आपको follow किया तो यहां से आप check कर सकते हैं, phone में थोड़ा difficult होता है तो चलिए मैं आपको फॉन का भी बता देचाँ मैं आपको मोबाइल में दिखाने हो लाँ कि आप अपने मोबाइल में सब्सक्राइबर्स चेक कर सकते हैं सबसे पहले हम यहां पर क्रॉम खोलेंगे और यहां पर यूटूब डाट कॉम खोलेंगे तो ऐसा कुछ दिखेगा आप यहां पर साइन इन कर दीजिए पहले स्वारी हो आपको मैं अपना पास्वर्ट नहीं दिखा सकता है हाँ तो आप देख सकते हैं अब आपका यहां पर चैनल लॉग इन हो चुका है तो सबसे पहले हम यहां पर अपने क्रोम को डेख स्टॉप मोड पर ले जाएंगे यहां से था तो सेम जैसे कि हम अपने डेक्सटॉप पे किया था उसी सेम वे में यहां पर हम अपने चैनल ऐकन पर जाएंगी यहां से आपको यूटूप स्टूडियो में जाना पड़ेगा तो देखिए यहां पर यूटूब स्टूडियो के खुल रहा हमारा अब आप यहां पर देख सकते हैं तो यह पेज हमारा खुल चुका है तो सबसे पहले हमें यहां पर अपने रिसेंट सब्सक्राइबर्स के पास जाना है इधर देखिए यह देख सकते हैं यह वो लोग हैं जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया है रिसेंट में आप बाकी इधर सी ओल पे जाके देख सकते हैं कि किस किसने आपको सब्सक्राइब किया है यह है मेरे पूरे सब्सक्राइबर्स की लिस्ट आप भी आप जाके अपनी लिस्ट देख सकते हैं यहां से आफ filter भी कर सकते हैं, मैंने आपको बताया था, सेम जैसे desktop पे कहा था, वैसे ही कर सकते हैं, बाकि आपके कुई होऊच आपकी हो तो मुझे comment करके बताएए, और मेरे इस video को प्लीज लाइक कर दीजिये, और कमेंट करके मुझे बताईए आपको कैसा लगा थैंक्यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो